उमीद विद जाकिर खान के इंसान रहा हूँ जो हर तरह के त्योहार मनाना चाहता है शाद में उन लोगों ऐसे हूँ इस बार थोड़ा सा जो है जो जिसको कहते ना पार्टी ने नी अलफास साही नहीं होगा वो जो पार्टी खराब कर देते हैं लोग तो वो कोरोना वाइरस जो है उस तरह कर रहा मे तो मैंने उनका फोन उठा लिए मैंना की ऑक है कि हमाएं से सेटिंग है कि पापा का फोन बहुत रेगुलर्ली आता है मिम्र्ण से ये बात कर लीते हिया क्योंकि दोनों वोगों शाती है पापा भी अब डिटाइर होगा है और मम्मी अपने नमबर से बहुत कम कॉल करती है तो वो बड़ा एक आईकंञिक इंसीडिन्ट होता है कि मम्मी फोन कर रही, तो बड़ा उठा नहीं मतलब वो कॉल मिश नहीं कहा सकता वो तो उठा नहीं तो मैंने उठा लिए वाइसा, मैंने का हाँ जी अम्मी बताईए क्या है तो कहने लगी कि बोले आरे वो पापा ने तुमको फैमिली ग्रूप पे मैसेज बिशा था तुमने पढ़ा की नहीं पढ़ा फैमिली ग्रूप पे फारवट किया है, क्या मैंने वो पढ़ा या नहीं इतना जादा गंसन था उनके आवाज में कि मुझसे मना नहीं किया गया मैंने का हाँ मैंने पढ़ा और उसके बाद इतना रिलीफ मेरी मम्मी के वाज में मैंने कभी imagine ही नहीं किया था यार तो मुझे बड़ा मज़ा आ गया यार तो मैंने वोला मम्मी और कुछ पी पता हो तो बताना बोली बताओं मैंने बताना शुरू कर दिया और वो अपना बता रही है कि कि ये तू हाट मत लगाया कर किसी को तू सब से हाथ मिला लेता है लोगों से गली मिल जाता है और जब कोई फोटो किशाने आता है तो कई बार मैंने देखा है तेरी आदत बहुत खराब है तो उनका फोन ले लेता है खुद से फोटो किशने लग जाता है फोन मत लेना किसी क एक्जल रोड़ को हमारा एक बड़ा रिपल्स है पेरिंस को मज़़ने ने आट कि सब्सक्राइब है और हमें अग्ता है कि हमारे पास इंटरनेट का जशाधा यहां उनके लिए निया है और टेक्नोलोजी कि आने वाली है जैसे कि टीवी पाहने वाली न्यूस सही होती है करो हैं जाए पर आप उनको ने कर सकते उसके लिए अलग तरीके से आपको कहना पड़ेगा फिर मैंने अगले दिन शाम को फिर से उने दुबारा काल किया और उनको समझाय कि यार वह वाटसैप पर ये वाला जो इलाज ये मैंने करके देखा ये इतना सभी वर्क नहीं कर रह है मैंने उसका ये तरीका ढूंडा कि ये ये उतना चल नहीं रहा है तिंग मैं उसका कोई और पैरलेल थियोरी लेकिया है कि इस टाइप का एक मास्क है वो अपने को चाहिए होगा तो मैंने को भीजवाता हूं आप सब मिलके करोना से लड़ रहे है, मपमी आप और मैं चाहिए आ याँ डिल्ली बंबी पूने करनी की ज़ुरत नहीं है Praat उसके लिए रिलेशन खराब करनी ज़ुरत नहीं है और इसी बात से निकलकर हमारा आजका टॉपिक आता जिसके बारे में मैं आप लोगों से सबसे बात करना चाहता हूँ क्या बहुत सारी जिन्दगी में चीजे होती हैं जहां पे आपको बिल्कुल अड़ जाना होता है रुख जाना होता है पूछना होता है और मेरा बहुत पसंदीदा शियर है वसीम बरेलवी साहब का बार-बार में उसे कोट करता हूँ मुझे इतना दधा पसंद है जिन्दगी के मेरे बड़े फलसफे उनकी घजल से निकलते है तो शेर कुछ इस तरह से उसूलों पर जहां आचाए टकराना जरूरी है जो जिन्दा हो तो फिर जिन्दा नजर आना जरूरी है कितना खुबसूरत शेर है कितना इंपॉर्टन शेर है कि अगर आपकी कुछ प्रिंसिबल्स है जिन्दगी में और कहीं पर अगर वो कॉम्परमाज होते है तो आपको बिलकुल स्टेंड लेना चाइए आपको बिलकुल अपने हक के बात कहने जी कि नहीं भई ये तो गलात है बिलकुल ऐसा नहीं होना चाही था उससे आप जिन्दा हो वो नजर आता है पर वोई बड़े लोगों की बात है न दो तरह की बाते कह जाते हैं एकी साथ और हम लोग बस ऐसे हम lesser mortals बस समझते रह जाते हैं उसके माईनी निकालते रह जाते हैं पर इसी गजल में आगे एक शीर है जो और भी ज़्यादा खुबसूरत है और वो कुछ इस तरह से है कि नई उम्रों की खुद मुक्तारियों को कौन समझाए नई उम्र मतलब कि जवान लोग जो होते हैं और खुद मुक्तारियां मतलब self dependency कि हम खुद से कर लेंगे हमें आपकी ज़रुरत नहीं है तो ये ज़्यादतर हम लोगों के बारे में ही शीर है कि नई उम्रों की खुद मुक्तारियों को कौन समझाए कहां से बच के चलना है कहां जाना ज़रूरी है ये मुझे और भी ज़ादा खुबसूरत बात लगी कि कई बार जब हम नए चीज़ें सीख रहे होते हैं दुनिया देख रहे होते हैं और क्योंकि हम बहुत सारे बैटल्स जीत रहे होते हैं लड रहे होते हैं एक साथ उस दौरान हम ना एक चीज़ मिस कर जाते हैं वो यह है कि हम ना डिसिजन लेना भूल जाते हैं कि कौन सी लड़ाई लड़नी है और कौन सी नहीं लणनी है और वही मेरे खाल से experience है ये एक अकेली सी चीज़ है जो इंसान को अनभाव से आती है बहुत जादा चुकि इसकी कोई स्कूल नहीं हो सकती है और नहीं कोई कभी आपको बताएगा और उमीद में हम इनी चीज़ों के बारे में बत करते हैं जो आपको शायद कोई कभी नहीं बताएगा वो ये है कि नॉट आल बेटल्स आर वर्थ यॉर टाइम यही मैं आज आपको बताना चाता हूँ इसी के बारे में बात करना चाता हूँ कि जरूरी नहीं कि जिस लड़ाई को हम इतना इगो इशू मान कर लड़ रहे हैं वो आपके वर्थिट भी है कि नहीं जैसे कि करोना वायरस का जो मेरी मम्मी ने वाटसाइप पर मैसेज भेजा है वो मैसेज मैंने पढ़ लिया और उनकी बात मान ली यह वर्थिट ही नहीं है यह लड़ाई कि मैं उनको यह बुलूँ नीचा दिखाऊं छोटा समझाऊं उनको कि आप लोग को कुछ मालूम नहीं होता है यह सब वो सब फलाना डिम का इस तरह की बात है और मैंने कितने सारे अमेजिंग टैलेंटेड लोग देखे हैं जो चोटी चोटी लड़ाईयों में बस उलजे रहते हैं जिसका कोई सिर्पैर नहीं है यार वो वर्थिट नहीं लडाई है तुम बहुत अमेजिंग हो तुमार टाइम बहुत इंपोर्टन्ट है पता चला ह आपको साफ वर्ल्ड कप जीतना था और आप पड़ोसी से कच्री की लड़ाई भी लड़ रहे हूँ नहीं ना अपने आपके आप वैल्यू नहीं करोगे तो फिर दुनिया कैसे करेगी आपके वैल्यू करनी कि आपका टाइम आप किस चीज में इन्वेस्ट करना चाहते हैं कि चीज में नहीं करना चाहते हैं इग्नोर कर दो बहुत सारी चीज़ें आपके लेवल की नहीं हैं वो जैसे नौकरी की बड़ी मुझे लगती है पिछली बार भी मैंने थोड़ी बहुत बात करी थी उस बारे में वो ये कि ऑफिस में जो भी छोटी मोटी लाडाईय होती हैं बड़ी एगो हर्टिंग होती हूँ उनको लेकि आप बैठे रह सकते हैं मैंने जब नौकरी छोड़ी तब मुझे समझ में आये कि यार वो इतनी इंपोर्टेंट ही नहीं थी यार मशाला से मेरे रिष्टे जो हैं वो काफी ठीक ठाक हैं बहुत से लोगों से उनमें से कुछ से नहीं भी हैं क्या फरक पड़ता है तो उनसे जब मैं दुबारा मिलता हूँ या उनसे जब बातचीत होती है उस जमाने की बात होती है आज वो क्या कर रहें उसके बार में जब मैं पूछता हूँ तो वो उनी small battles की ही बात कर रहे होते हैं उसने यह बोल दिया तो मैंने उसको यह कह दिया उसने कर दिया उसने email भेज दिया मैंने यह भेज दिया जबकि वो मुझसे अगर equally I'll be modest that they were equally talented to me most of them were more talented than what I can ever imagine पर वो लोग निकलने को तयार नहीं क्योंकि उन्होंने इतना ज़्यादा उसे दिल पे लेरका उस लड़ाई को और वो समझाना शायद मेरे हैसियत का नहीं होने क्योंकि जाधर लोग मेरे से बहुत senior थे वहाँ पर तो उन्हें क्या ही कहूं मैं कि आप जिस लड़ाई को इतने दिल से इतनी महनत से अपनी रूह लगा के जिल लड़ रहे हैं वो शायद उसका पेबैक उतना ज़्यादा है नहीं वो इतना वर्थिट नहीं है उससे कहीं बहतर दुनिया की जंग है जो शायद आप जीतते हैं सु कहले हैं उस आज बड़ी अंग्रीज यारी हिं अब इस से मिलकी आख हूँ मैंकि तो इसी के बारे में आज बात करेंगे कि कौन सी लड़ाईयां जो हैं वो लडने लाइक होती हैं और कौन सी नहीं मेरा नाम है जाकिर खान और आप सुन रहे हैं उमीद उमीद विद जाकिर खान तो इसी बातचीत को आगे बढ़ाते वे मेरे साथ एक मेरे बहुत अजीज दोस्त मेरे जो है मैं कहता हूँ रिस्पेक्टेड अक्टर है आपने इनको बहुत सारी फिल्मों में दिखा होगा और इंटरनेट के सूपर स्टार ही इनने इंटरनेट का जो है शारोखान कहा जाए तो बिल्कुल बेमानी नहीं होगा क्योगोपल भाई ये जो आपने बोला मैं नहीं सुन पारा था अभी तक मैंने डिसाइड के अपनी तारीफ सुननी नहीं है जादा अच्छा अवाइड करना है यह बड़े लोगा जिनको नहीं मिलती वो सुनना चाहते है इतने आगे निकल गए इतने आगे निकल गए हमोगी उन्हें फरक ही नहीं पड़ता कि को इनकी तारीफ कर रहा तो आपने अलग लग तरह कि इनको नो टीवी एफ के अभी की बहुत सारी वीडियो में देखो इन फाक्ट हम लोगों ने जो हक्सी सिंगल का प्रोमो शूट किया था क्योंकि हमें लगा कि ऐसा कुछ होना चीज इसमें एक्चुली वीडियो चले ही चले तो मुझे आदे तर्मिन गोल था कि इसमें गोपाल जी को लेते हैं और अगर जीडी एक बार एक वीडियो में आ गया है तो उसके बाद तो चलना तेहत और देखी कितनी कमाल की बात है यह नहीं की वीडियो चलने वाली आपने मुझे घीडी का यही मैं कपसे लगा हूँ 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 यह गोपाल जी वाली इमेज तोड़ नहीं जीडी से आझ से सीडि कहें तो बही आज अज एपिसोड सुनने के बाद सब लोग जो है जीडी को मैसेज करें इंस्टेग्राम जीतना उतना ज़रूरी नहीं है, सब जीतने को नहीं होता हैां, क्या पता आप चोटी लडाई में टाइम वेज़ करें और कहीं पर आपको तो साब दुनिया जीत नहीं थी और पड़ोसी से लगड़े में लगए हैं इससे पहले जो आप बोल रहे हैं उसमें वह है बात कि आप हर चीज मतला आप प्रॉसेस में रहो ना जीतना ही जरूरी न यह आर आर बात रास्ता भी रास्ते में आप थे में तो भी आपकाम्याबुट लेकिन यह लोगों को नहीं पर कि पावर और सिनियारिटी के हिसाब से हम दोनु जो है मतलब हम उतना उनकी बातों पर जान देते भी नहीं पर हमारे ग्राउंड पर कुछ लोग सूपर पैशनेट ओ विश्वास मान ये इस बात का तो सब को पता है विश्वास मेरे दोस्त है हम लोग 10-11 साल से साथ मेरे रह तो विश्वास भी हमारे साथ खेलते हैं मैं कहूंगा ना तो लोग मानेंगे नहीं लोग ये पुरानी रजश निकाल रहा है आप रोश्णी डालें इस बार मतलब यह रोश्णी क्या ही डालू मैं इसमें क्योंकि अभी मुझे यहां से स्टूडियो से बाहर भी निकलना ह और ठीक बाहर विश्वास करा है लेकिन विश्वास का जो पैशन है वो इतना कहीं बार खतर ना कहीं मतलब अगर विश्वास को गुस्सा आ गया तो फिर वो ऐसा लगता है कि आपकी बॉल बल्ले से नहीं मार रहा है आपकी बॉल को तमाचे मार रहा है जैसे चोटा सा कहीं कोई Barnes हो गई आ गौ me back 005 इन बातों को लेकर इतना सदा अग्रेसिव हमको डर लग जाते हैं यह पना हिं दोस्त रहenne बहुत लगए कि जगह नहीं Sum यह बहुत अच्छी बात है कि आप आर्गुमेंट के चक्कर में यह असा थो नहीं कि आप हमेशा हमेशा का रिष्टा आप इसमें तो आपने स्मार्ट लाइन कहके आपने अपना पॉइंट प्रूब कर दिया पर यह नहीं कि आप रिलेशन ही खराब कर लिए और आपने क्रि मुझे खिस्सा आद ग ileज उस दिन एक दिन लोग खेल रहे था है आपने सब को बैठा के पूछ था था यह तेरा का काम हें तेरा क्या प्रफुम्षन है और विभी अलग प्रूफिशन से थैंड कोई क्रिगटर नहीं था है तो फिर आपने बोला था कि किसी का प्रफेशन में पर हमारे ग्राउड पर पैशन अलाउड से अलाउड मुझा पर पर दिल को सुकून पहुंचाने के लिए हैं और वहां पे हार जी तो उतनी important नहीं है, बस वो लोगों का साथ मिलना, उठना, बैठना, वो important है, वो जो match चल रहा है, वो friendly match है, तो मैं कहरा हूँ, जिन्दगी में आप भी अपने, बहुत सारे ऐसे friendly match खेल रहे हैं, जिन में आप passionate होगें, और वो worth fighting नहीं है, तो किसी भी लड़ाई को जीतने से कहीं साधा बड़ी बाती है, कि ये तै करना, कि कौन सी लड़ाई जीतने लाइक, लड़ने लाइक है, और कौन सी नहीं, छोड़ देनी चाहिए, बहुत सुन्दर बात है, ठीक है, तो इसी के साथ आज का एपिसोट हम कदम करते हैं, मैं बहुत अगले हफते जो है, हाँ, बहुत ही, क्या भाई? नहीं, मतलब बहुत अच्छी बात्चीत है, बहुत अच्छा, और नाम बहुत खुबसूरत है, यार उमीद, बड़ा सुन्दर नाम है, भाई, कोशिश करी है, मतलब जास भी, मैं भी सुननी पाता हूँ, ज्याद हाँ